प्रधान मंतरी नरेदर मोदी की बावा केदार के प्रति आस्ता जख जाहिर है से में एक बार फिर पियम मोदी बावा केदार नाथ के दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं पांच नमंबर को पीम मोदी केदार नाध धाम पहुँचेंगे पीम मोदी यहां से कई करोड की योजनाओं का शुभारम करेंगे साथी वो शंकराचार के समाधे इस्तल का भी लोकारपन करेंगे संक्राचार समादे इस्तल का लोकारपन करेंगे प्रधान मंतरी करोनों की योजनाओं का शिलान न्याज भी करेंगे और केदारनाथ धा में 5 नमंबर को पीम मोदी पहुंच रहे निके दीपावली के अगले दिन एक दिन बात पहुंचेंगे केदारनाथ मंदिर को 10 कुंटल फूलों से सजाया जाएगा और 5 तारीक को केदारनाथ के दर्शन करेंगे के प्रधान मंदिर मोदी से पहले जब गए थे तो गुफा में उन्होंने ध्यान किया था और उसके बाद से वहां की गुफाओं में ध्यान करने को लेकर लोगों में काफी उच्साह देखा जा रहा है तो इस बार 5 नवंबर को प्रधान मंत्री नरे नर्मोदी पहुँच रहे हैं के दारनाथ के दर्शन करेंगे और करोडों की जो योजनाएं हैं उनका शिला न्यास होगा साथी साथ शंकराचारे समादे इस्थल का भी लोकारपण करेंगे उत्राखंड के विकासनगर के विकासनगर में रविवार का दिन काला साथित हुआ एक यूटिलिटी गाड़ी गैरी खाई में गिर गए उस हाथसे में 13 लोगों की मौत हो गई बताय जा रहा है कि 15 लोग इसमें सवार थे इनमें से 13 लोगों की मौत हुई इसमें बुशकर सिंग्हामी ने हाथसे पर दुख जताया है उधर हाथसे के बाद कैबिनेट मंतरी गणेश जोशी भी मौके पर पहुचे गाड़ी में 25 लोग सवार थे जिसमें से 13 लोगों की अभी सूसना मिली है कि उनकी जान चली गई है हम हमारी बहुत तहरी संवेदना हैं उनके परिवार के प्रति हैं जिनकी जान गई है जो गायल है उनके लिए हर संभव हमारी सरकार हर उपचार के लिए उनकी साहता के लिए हर संभव हम कोसिस कर रहे हैं हर संभव साहता करें अभी मुझे पता चला है हमारी टीम है HDRF की पहुँच गई है और देखते हैं क्या निकल करके आता है जरूर उस पे हम फोकस करेंगे अभी तक उत्राखन में रिशी केस में ही एक लौता इमस है जिसमें मरीजों का दबाव काफी जादा है मगर इस बड़े अस्पताल की जरूरत कुमाओ में भी महसूस हो रही थी उदम सिंग नगर में एक सेटलाइट सेंटर एमस की एक साखा पुलने का जो निर्णे किया है मिस्चित रूप से जो उस सेट्रिव में काफी स्वास्त सेवाओं की काफी खमी थी जिसका अन्रोध मैंने माननी प्रधान मिकी जिसी किया था उन्होंने मेरे अन्रोध को स्युकार करते हुए वहाँ पर एक सेटलाइट सेंटर एमस का कुलने का निर्णे किया है इससे मिस्चित रूप से आने वाले समय में जो हमारी स्वास्त सेवाओं हैं लोगों को तबकाल मिलेंगी और सास्ट के छित्र में एक मेत्रों की अभूत पूर परिवर्थन वहाँ पर होगा जिसकी मांग लंबे समय सिक्की जा रही गंगोत्री धाम में कपाट बंद करने के तैयारियां शुरू हो गई है पांच नमंबर को गंगोत्री धाम के कपाट बंद कर दिये जाएंगे इस दोरान मागंगा की डोली शुर्द काली प्रवास मुखबा में छे महीने तक रही शुर्द काल के दोरान वहाँ पर मागंगा की पूजा होती है उतरबदी नाद धाम और केदार नाद धाम में भी कपाट बंद करने के तैयारियां शुरू हो चुकी है 6 नमंबर को केदार नाद धाम के कपाट बंद होगे 20 नमंबर को बद्री नाद धाम के कपाट बंद कर दिये जाएंगे चारधाम यात्रा संपन होने में अब जादा समय ही बचा इस देशन धालू चारधाम के लिए आ रहे हैं